क्या कड़वा बादाम खाने से diabetes ठीक हो सकती है? कड़वा बादाम diabetes को ठीक कर सकता है, ऐसी भ्रामक जानकारियां आपको इंटरनेट पर हर जगह उपलब्ध हैं। कई ऑनलाइन शॉपिंग प्लेटफॉर्म जैसे अमेजॉन, फ्लिपकार्ट भी कड़वा बादाम प्रोडक्ट को धड़ल्ले से बेच रहे हैं, ये क्लेम करते हुए कि कड़वा बादाम diabetes में बहुत फ़ायदा करता है। लेकिन ये सारे तथ्य बिल्कुल गलत हैं। सबसे पहले तो आप ये जान लो कि diabetes कार्बोहाइड्रेट्स के मेटाबॉलिज्म की बीमारी है, जिसमें इंसुलिन की कमी या इंसुलिन रेजिस्टेंस के कारण ब्लड में ग्लूकोज का लेवल बढ़ा हुआ होता है। और ये अवधारणा ही बिल्कुल गलत है कि मीठे को काटने के लिए कड़वा खाना चाहिए। स्वाद का ब्लड शुगर लेवल से कोई संबंध नहीं है। अब बात करते हैं कड़वा बादाम की। तो ये एक जहरीला फल होता है जिसके अंदर amygdalin नाम का टॉक्सिक केमिकल होता है। इसी amygdalin की वजह से इसका स्वाद कड़वा होता है। तो क्या ये amygdalin मीठे बादाम में नहीं होता? बिल्कुल होता है, पर मीठे बादाम में इसका कॉन्सेंट्रेशन बहुत कम होता है, केवल दो परसेंट होता है, जबकि कड़वे बादाम में इसका बयालीस परसेंट होता है। इसलिए मीठा बादाम कड़वा नहीं लगता और कड़वा बादाम कड़वा टेस्ट लगता है। ये amygdalin केमिकल जब आप दांतों से चबा कर खाते हैं तब ये हाइड्रोलाइसिस होकर हाइड्रोसाइनिक एसिड बन जाता है, जिसे आप पॉपुलरली cyanide के नाम से भी जानते हैं। तो अगर आप कड़वा बादाम खाते हैं तो ये आपके जीवन के लिए ख़तरनाक हो सकता है। कुछ लोग ज़रूर कह सकते हैं कि हमें तो कुछ नहीं हुआ, हम रोज़ खाते हैं। तो ऐसा है कि एक या दो खाने से डेथ नहीं होगी, पर रोज़ एक या दो खाने से सूक्ष्म स्तर पर सेल्स को नुकसान ज़रूर पहुंचाता है ये, और टॉक्सिसिटी इकट्ठा होती रहती है, जिसका असर कुछ सालों बाद दिखाई देने लगेगा क्रॉनिक पॉइजनिंग की वजह से। लेकिन अगर कोई एक साथ एक मुट्ठी कड़वा बादाम खा ले तो इंस्टेंट डेथ भी हो सकती है। ऐसा कोई साइंटिफिक एविडेंस भी नहीं है कि diabetes में ये क्या फ़ायदा करता है, पर इसके पूरे साक्ष्य हैं कि ये जहर है, इसका सेवन ना करें। धन्यवाद।